तो नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र हुड्डा से खास बातचीत यहाँ पर Khabrain Abhi Tak ने की है और इस दौरान नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र हुड्डा ने निशाना भी साधा है। हालांकि सदन में भी काफी मुखर नजर आए भूपेंद्र हुड्डा, लेकिन दूसरी तरफ जब Khabrain Abhi Tak ने उनसे खास बातचीत की तो भी वो काफी भड़ास निकालते नजर आए। राज्यपाल के अभिभाषण को बताया दशा दिशाहीन, ये कहा है भूपेंद्र हुड्डा ने। और चलिए अब आपको सुनवाते हैं Khabrain Abhi Tak के संवाददाता जितेंद्र चौधरी ने पूर्व सीएम नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र हुड्डा से खास बातचीत की है, क्या कुछ कहा है।
विधानसभा के बजट सत्र के तीसरे दिन की कार्रवाई स्थगित हो चुकी है। हमारे साथ पूर्व मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा है, उनसे जानते हैं क्या विपक्ष के तौर पर वो मुद्दे उठा पा रहे हैं और उनका इस सदन की अब तक की कार्रवाई को लेकर के क्या कहना है। सर, क्या कहेंगे आप इस पूरे सदन की अभी तक की कार्रवाई को देखते हुए, मुद्दों को देखते हुए?
देखिए, जहाँ तक राज्यपाल जी का अभिभाषण का सवाल है, मैंने कल भी कहा था वो बिल्कुल नीरस है, कोई डायरेक्शन नहीं दिखा रहा, कोई दिशा नहीं दिखा रहा और ऐसा कोई एक भी कदम ऐसा नहीं दिखा रहा जो ये घोषणा पत्र जो इनका था, जो लोगों से वायदा करके आए हैं दोनों जो गठबंधन के पार्टनर हैं, कि एक कदम भी कोई इधर उठा हो इस सरकार का, जहाँ तक राज्यपाल का है। लेकिन मुद्दे बहुत हैं, ज्वलंत मुद्दे हैं, हमारे साथियों ने जोर शोर से उठाया, लेकिन सरकार की तरफ से कोई रेस्पॉन्स नहीं आया। जैसे घोटाले पे घोटाला हो रहा है, धान के घोटाले की जांच मांग, मांग रहे हैं, आपके जो इसमें घोटाला हुआ, HUDA में घोटाला हुआ, माइनिंग में इतना ज़बरदस्त घोटाला हो रहा है, लेकिन कोई जांच की तरफ कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। तो मैं समझता था कि ये कोई ना कोई उच्च स्तरीय जांच होगी, CBI द्वारा जांच की जाएगी। तो हजार ये जो नब्बे करोड़ का घोटाला नहीं है धान का, धान की खरीद का हजारों करोड़ का है। इसी प्रकार से
इस घोटाले को क्या कॉलिंग अटेंशन में आपने दिया था और स्वीकार कर लिया गया है? क्योंकि ये बात
नहीं, स्वीकार नहीं, कॉलिंग अटेंशन दे रखा है, अभी पेंडिंग रखा है और अभी तो हमारा स्वीकार नहीं किया। स्वीकार तो अभी ड्रग पे और ये किए है, जो इन पे जो घोटालों का अभी कोई उन्होंने स्वीकार नहीं किया है। लेकिन इस बात के लिए हम बड़े जोर शोर से उठाएंगे और सरकार को मजबूर करेंगे, कम से कम इसको उस स्तरीय इंक्वायरी हो, कोई CBI इंक्वायरी करे या हाई कोर्ट के जज द्वारा किया जाए, क्योंकि तो बड़ा, जो बड़ा भारी घोटाला है।
इस बजट सत्र की शुरुआत के साथ ही एक्साइज पॉलिसी आई, उसको लेकर के भी विवाद देखने के लिए मिला। कहा गया कि जो शराब रखने का घर में नियम है वो पहले से है, पूर्ववर्ती सरकार से है, और इस बात को जवाब हुड्डा साहब को ही देना चाहिए। ये सदन में भी आज बात आई थी।
देखिए, हमारे यहाँ जो पॉलिसी थी उस टाइम ग्राम पंचायत जो नहीं चाहती थी वहाँ पे नहीं होता था। <clears throat> अब इन्होंने बड़े जोर शोर से ये कहा कि हमने ग्राम सभा को दे दिया, ऑथराइज कर दिया। जब ग्राम सभा की मीटिंग हो गई और वहाँ गांव ने फैसला कर दिया यहाँ ठेका ना खुले, फिर उसके बाद ये वहाँ ये परमिट क्यों दिए जा रहे हैं? वहाँ पे वहाँ पे भी इनके बंद होना चाहिए और ये जो है आबकारी नीति वापस लेनी चाहिए सरकार को। ये आगे स्मगलिंग में बढ़ावा देगी और युवा पीढ़ी को खराब करेगी। ये मैं नहीं कह रहा, अकेला मैं नहीं कह रहा, बीजेपी की पार्टी के अध्यक्ष भी कह रहे हैं, हर कह रहा है, लेकिन सरकार की तरफ से रिस्पॉन्स नहीं आ रहा।
जो पूर्ववर्ती सरकार का जो ये नियम था उस पर आपका क्या कहना है कि ये पहले भी नियम था, अभी भी अगर ये नियम है तो इसको लेकर के आज सदन में भी ये बात आमने सामने हुई।
नहीं, नियम है लेकिन उसका मिसयूज नहीं हुआ। हमारे को ये है कि इससे इसका मिसयूज होने का पूरा खतरा है इससे, और ये मिसयूज होगा, मैं आज भी कह रहा हूँ और मैंने आज सदन में भी कहा, और ये बिल्कुल इसको सरकार को ये नीति बदलनी चाहिए।
आप क्या अब आगे क्या रणनीति रहने वाली है आपकी, अगर बात की जाए तो इस पूरे बजट से?
अभी तो हमने अपने कॉलिंग अटेंशन दे रखे हैं और
किस किस मुद्दे को लेकर आपने लिया?
वहीं घोटालों में दे रखा है, गन्ने पे दे रखा है और कानून व्यवस्था पे दे रखा है, तो कई हमने दे रखे हैं।
जी, सीरे को लेकर के, गन्ने को लेकर के जो निर्दलीय विधायक बलराज कुंडू ने आरोप लगाए थे पूर्व मंत्री पर, आज बीबी बत्रा की तरफ से भी उसी तरीके के तमाम आंकड़े रखे गए हैं। क्या आपको लगता है कि सरकार निष्पक्षता से इन तमाम चीज़ों को सॉर्ट आउट करेगी, इनकी जांच करवाएगी?
करना चाहिए। ये, ये कोई छोटा घोटाला नहीं है। सीरे का घोटाला <laughs> डेढ़ सौ बिक गया, जब आज आठ सौ कैसे बिक गया भाई वो? देखिए ना, किसान के साथ दोहरी मार पड़ रही है। किसान इसके गन्ने का भाव नहीं बढ़ाया इन्होंने, तीस रुपये बढ़ाया, जबकि हमारे कार्यकाल में एक सौ तिरानवे रुपये प्रति क्विंटल हमने बढ़ाया। लागत तो बढ़ा दी, लागत तो एक एकड़ पे कई हजार रुपये बढ़ गई, जैसे डीजल का भाव बढ़ गया, आपका खाद का भाव बढ़ गया, भाई आपकी चिराई बढ़ गई, बाही बढ़ गई, हर चीज़ उसकी बढ़ गई, ट्रांसपोर्टेशन बढ़ गई, लेकिन भाव तीस रुपये केवल मात्र।
लेकिन इसके बावजूद भी आज स्पीकर कहते हैं कि विपक्ष के पास मुद्दे नहीं है, इसलिए शून्यकाल खत्म कर देते हैं। सीक्वेंस को लेकर के भी आपकी जो है वो हंगामा देखने के लिए मिला विपक्ष।
देखिए, वो उनका विधानसभा के जो हमारे अध्यक्ष हैं उनने कहा, लेकिन हमने कहा कि शून्यकाल हालांकि उन्होंने चलाया पर आधा चलाया, तो हम करेंगे भी यार, जब शून्यकाल का प्रावधान है, जब बीएससी की मीटिंग में था तो चलना चाहिए।
शुक्रिया बात करने के लिए। तो पूर्व मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा हमारे साथ थे, जिनका ये कहना है कि कई ऐसे मुद्दे हैं जो कॉलिंग अटेंशन मोशन के माध्यम से दिए गए हैं। अब ये देखना है कि सरकार किन्हें मंजूर करती है और धान घोटाले को लेकर के खासतौर से जो प्रावधान अभी कॉलिंग अटेंशन मोशन का पेंडिंग में रखा गया है उसको लेकर के दबाव बनाया जाएगा कि उस पर चर्चा की जाए। चंडीगढ़ से कैमरामैन सुक्की के साथ जितेंद्र चौधरी, Khabrain Abhi Tak.